नमस्कार दोस्तों, IAS Prep पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए DISCUSS कर लेते हैं क्लास सेवन्थ की साइंस की NCERT का अट्ठारहवां और अंतिम चैप्टर अपशिष्ट जल की कहानी। इसको DISCUSS करने के बाद हमारी कक्षा 7 की NCERT SCIENCE समाप्त हो जाएगी। फिर हम अगली क्लास की NCERT की तरफ मूव करेंगे। यहाँ पर मैं आपको क्लियरली फिर से बता देना चाहता हूँ कि ये आपको कई बार लगता होगा कि बहुत कम फैक्ट मिलते हैं। फैक्ट पे मत जाइए, फैक्ट भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि फैक्ट पूछे जाते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कंसेप्ट। अगर कंसेप्ट क्लियर हो गया तो फैक्ट इसी में फ्रेम हो जाते हैं। ये समझ लीजिए ये जाल जो है ये कंसेप्ट का है और फैक्ट कहीं ना कहीं इसके बीच में फंसे होते हैं, ठीक है ना। तो आप अच्छे से इसको बस करते रहिए और, और भी NCERT आप देख लिया कीजिए, उसमें हिस्ट्री की है और साथ में पॉलिटी है, भूगोल है, ज्योग्राफी, तो ये सब देखिए। आइए देखते हैं काम की बातें, यहाँ पर हम केवल देखेंगे और सब फालतू चीज़ें छोड़ देंगे। अपशिष्ट के बारे में हमने पढ़ा था, पिछले चैप्टर में भी देखा था। अपशिष्ट क्या होता है? अपशिष्ट, यहाँ पे अपशिष्ट जल की बात करेंगे तो अपशिष्ट जल क्या होता है? झाग से भरपूर होता है, तेल मिश्रित हो सकता है, काले भूरे रंग का हो सकता है, सिंक, शौचालय, लॉन्ड्री आदि से जो निकलता है, फैक्ट्रियों से जो निकलता है, उसे अपशिष्ट जल कहा जाता है, ठीक है ना। और इस प्रकार के कार्यों में प्रयुक्त जल को व्यर्थ नहीं जाने देना चाहिए। फिर क्या करना चाहिए, कुछ इसका उपाय भी हम DISCUSS करेंगे। जल कितना महत्वपूर्ण है ये हम देख चुके हैं। जनसंख्या, भारत जैसी जनसंख्या हो अगर, तब तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और हो जाता है, क्योंकि हमारे यहाँ जितनी खपत है उतना हमारे पास अब स्वच्छ जल नहीं है। पूरे विश्व स्तर पे समस्या है, भारत में भी समस्या है। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र संघ की जनरल असेंबली ने 22 मार्च 2005 को इसको 2005 से 2015 के जो दशक है, इस दशक को जीवन के लिए जल पर कार्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक के रूप में घोषित किया। प्रश्न कभी-कभी पूछ लिया जाता है, कभी-कभी, क्योंकि ये पहले तो 15 तक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था, कई बार पूछा भी गया है, लेकिन अभी भी पूछा जा सकता है। पिछला दशक 2005 से 15 के बीच का जो था वो कैसा था। ये सब कार्य संयुक्त राष्ट्र इसलिए करता रहता है कि इसमें अवेयरनेस हो। जल की सफाई करने के प्रक्रम में जल के स्रोतों में प्रवेश अथवा उन्हें पुनः उपयोग से पहले उनमें से प्रदूषकों को अलग करना सम्मिलित है। यानी कि जब हम उसको फैक्ट्री से या फिर ऐसी चीज़ों से नालियों में डालें या अलग कहीं हम <clears throat> नदियों में कई बार हम करते हैं तो इसका उपचार कर देना चाहिए। अपशिष्ट जल के उपचार का यह प्रक्रम वाहित मल उपचार प्रक्रम कहलाता है और ये अनेक चरणों में संपन्न होता है। ये देखिए स्वच्छ जल का उपयोग यहाँ पर दिया हुआ है, ये आप जानते हैं, कोई इसमें अलग से जानने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी हम देख लेते हैं। पेयजल के रूप में स्वच्छ जल के और उपयोग होते हैं, आप जान सकते हैं, इसको लिख सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय दशक जीवन के लिए जल, ऐसे ये लोगो था उसका, तो ये जो अभी हमने पढ़ा था। तो ये जल का हम ऐसे उपचार कर देते हैं। वाहित मल क्या है? वाहित मल घरों, उद्योगों, अस्पतालों, कार्यालयों और अन्य उद्योगों के बाद प्रवाहित किए जाने वाले अपशिष्ट जल होते हैं और इनमें वर्षा जल की भी सम्मिलित होता है जो तेज वर्षा के साथ गलियों में बहता है, वहाँ से भी गंदगी लेके आता है, ठीक है ना। और ये अधिकांश जल ऐसा होता है जिसमें घुले हुए और निलंबित अपद्रव्य होते हैं और ये अपद्रव्य संदूषक कहलाते हैं, पॉल्यूटेंट होते हैं। कहने का मतलब ये प्रदूषण फैलाते हैं, ये सही नहीं होते हैं, इस जल का हम उपयोग नहीं कर सकते इसी रूप में, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। वाहित जल एक जटिल मिश्रण होता है। वाहित जल की अगर हम बात करें तो एक जटिल मिश्रण होता है, इसमें निलंबित ठोस होते हैं, लटके हुए कुछ ऐसे बहा करते हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक अशुद्धियाँ होती हैं, पोषक तत्व होते हैं, मृतजीवी और रोगवाहक जीवाणु होते हैं, अन्य सूक्ष्म जीव होते हैं। और इसमें अन्य इन अशुद्धियों के कुछ सामान्य उदाहरण इस प्रकार हैं, इन्होंने दिया है कि इसमें क्या-क्या है। तो देखिए ये इंपॉर्टेंट है, ये आपसे कभी भी पूछा जा सकता है। तो कार्बनिक अशुद्धियाँ जैसे मानव मल, जैविक अपशिष्ट पदार्थ, घर की नालियाँ उसमें खुली होती हैं बड़ी नालियों में और वो ऐसे बहता है। तेल, यूरिया, मूत्र में यूरिया होता है, पीड़कनाशी, शाकनाशी, फल और सब्जी का कचरा। अकार्बनिक अशुद्धियाँ देखें, पोषक तत्व जो है अकार्बनिक अशुद्धियाँ तो नाइट्रेट, फास्फेट, धातुएं, फास्फेट, फास्फोरस और नाइट्रोजन युक्त पदार्थ। ऐसे जीवाणु क्या होते हैं, हैजा और टाइफाइड आदि रोग उत्पन्न करने वाले जीवाणु, गंदे जल से ये सारी चीज़ें हो जाती हैं ना। और अन्य सूक्ष्म जीव देखें तो पेचस आदि रोग उत्पन्न करने वाले ये होते हैं सूक्ष्म जीव, ठीक है ना। तो ये जल में मौजूद होते हैं। तो अगर ऐसा जल हमारे पेट के अंदर मुंह से चला जाता है, किसी तरह हम उसको चाहे भोजन में प्रयुक्त हुआ है, भोजन बनाने के क्रम में, तब भी अगर चला जाता है तो ये हमको नुकसान करता है। तो हमारी कई बार देखिए फूड पॉइजनिंग हो जाती है, इस तरह की समस्याएं जो होती हैं। तो इन्हीं गंदे जल के उपयोग, जल देखिए अगर जल आप शुद्ध सेवन करते हैं, शुद्ध जल आपका उपयोग करते हैं खाना बनाने में, पीने में, तो बहुत सारे रोगों से आप वैसे भी दूर रहेंगे। लेकिन अब मिलता ही नहीं है, और बड़े शहरों में तो अब छोटे शहरों में भी अब खरीद के पीना पड़ रहा है, समस्या है। जल शोधन एक घटनापूर्ण यात्रा, तो इसमें <clears throat> यही सब दिया हुआ है कि सीवर जिसमें मल विसर्जन, ये सारी चीज़ें दुनिया भर की ये सब आप देखते रहते हैं, इसमें कोई फैक्ट ऐसा नहीं है या कोई कंसेप्ट नहीं है। यहाँ पे दिया है संदूषक सर्वेक्षण इन्होंने किया है। तो कूड़ा करकट, मलिन जल और उत्पत्ति स्थल कहाँ, रसोई से होता है, ऐसे दुर्गंध युक्त अपशिष्ट ये शौचालय से होता है, व्यावसायिक अपशिष्ट या औद्योगिक व्यावसायिक संस्थान से। इसमें क्या क्या पदार्थ संदूषक होते हैं तो अभी हम ऊपर DISCUSS कर चुके हैं, इसको अलग से कोई लिस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है, तो आप जान भी सकते हैं, जब आपसे पूछा जाएगा तो कर लेंगे। आगे हम देखिए प्रदूषित जल जो ये है इसका उपचार कैसे करें, क्योंकि अब हमने गंदा तो कर डाला है इसका, इसको अब इसके गंदेपन को कैसे हम साफ करें। तो इसके लिए इन्होंने दिया हुआ है एक क्रियाकलाप, तो इसको आपके पास टाइम होगा तो पढ़िएगा। कहने का मतलब इसमें एक पूरा प्रक्रम दिया हुआ है कि कैसे उपचार हम कर सकते हैं। खैर इसको हम अगर देख लें तो हमारे कहीं ना कहीं अगर हमसे ऐसे में पूछा जाए तो आप कर सकते हैं। आइए फटाफट देख लेते हैं। कांच के किसी बड़े जार को तीन बटे चार भाग तक पानी से भर लीजिए। इनमें से कुछ घास के तिनके अथवा संतरे के छिलके जैसे कार्बनिक अपशिष्ट, थोड़ी मात्रा में अपमार्जक और स्याही अथवा किसी रंग की कुछ बूंदें मिला दें। ऐसे ये पूरा दिया हुआ है। फिर इसमें है, खैर ये बहुत ज़्यादा है, इसको हम छोड़ते हैं, कोई इतना ये इतना प्रक्रम तो हम कहाँ लिखेंगे। हम लोगों को तो केवल लिखना होता है कि कैसे शुद्ध करते हैं, और छोटी मोटी चीज़ें ये हम जानते भी हैं, है ना। तो ये है, यहाँ पर जिसका सारांश हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र, सॉरी ये हमको देखना था और हम उसके चक्कर में पड़ गए थे। तो अपशिष्ट जल के उपचार में भौतिक, रासायनिक और जैविक प्रक्रम सम्मिलित होते हैं। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि कैसा भौतिक प्रक्रम है कि रासायनिक है कि जैविक, तो ये तीनों मिलाकर भौतिक भी है और ये रासायनिक भी है और जैविक भी है, सब मिश्रित है इसमें। सर्वप्रथम अपशिष्ट जल को ऊर्ध्वाधर लगी छड़ों से बने सलाखा छन्ने यानी बार स्क्रीन से गुजारा जाता है। इसमें अपशिष्ट जल में अपशिष्ट जो कपड़े, टुकड़े, डंडियाँ, डिब्बे, प्लास्टिक, बड़ी बड़ी चीज़ें, नैपकिन, ये सब होते हैं, ये छन जाते हैं। जो दिखने वाले हैं, जो छन सकते हैं, वो छन जाते हैं। ये सलाखा छन्ने हैं, देखिए इसमें सब फंस गए। उसके बाद में क्या होता है, अब इसको ग्रिट और बालू अलग करने की टंकी में ले जाया जाता है और इस टंकी में अपशिष्ट जल को कम प्रवाह से छोड़ा जाता है। वहाँ को तेज़ी से छोड़ा जा रहा था, यहाँ पर कम प्रवाह से छोड़ा जा रहा है, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो ये छोड़ा जा रहा है तो इससे बालू, ग्रिट और कंकड़ पत्थर उसकी पेंदी में बैठ जाते हैं, ठीक है। ग्रिट और बालू अलग करने की टंकी ये देखिए, तो ये अलग हो गए। उसके बाद में अगर हम चलें, अब तीसरा जो स्टेप होता है, इसमें जल की एक ऐसी बड़ी टंकी में ले जाया जाता है जिसमें पेंदा मध्य भाग की ओर ढलान वाला होता है और जल को इस टंकी में कई घंटे तक रखा जाता है, ठीक है, जिससे मल जैसे ठोस पदार्थ जो है उसकी तली के मध्य भाग में बैठ जाते हैं। जब कुछ देर रहेगा तो बैठ ही जाएंगे। इन अशुद्धियों को खुरच कर बाहर कर लिया जाता है और ये आपंक या स्लज होता है। अपशिष्ट जल में तैरने वाले तेल और ग्रीस जैसी अशुद्धियों को हटाने के लिए अपमत्रित यानी स्किमर का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार साफ किया गया जल निर्मलीकृत जल कहलाता है। अब ये साफ हो गया जल, ठीक है ना। अब आपंक जो था को एक पृथक टंकी में स्थानांतरित कर दिया जाता है जो बैठ गया था, और जहां यह अवायवीय जीवाणुओं द्वारा अपघटित हो जाता है, इसको अपघटित करा दिया जाता है। और इस प्रक्रम से उत्पन्न होने वाली जो बायोगैस अब निकली उसका उपयोग ईंधन के रूप में कर लेते हैं। तो देखिए हम जल साफ करने के प्रक्रम में बायोगैस का भी उत्पादन कर लिए। और निर्मलीकृत जल में पंप द्वारा वायु को गुजारा जाता है जिससे वायवीय जीवाणुओं की वृद्धि होती है और ये जीवाणु निम्नीकृत निर्मलीकृत जल में अब भी बचे हुए जो मानव अपशिष्ट, खाद्य अपशिष्ट और साबुन, अन्य अवांछित पदार्थों का उपभोग जो उसमें बचा रहता है छोटा मोटा, उसको उपभोग इसका कर लेते हैं जिससे कि ये शुद्ध हो जाता है। अब ये उसके बाद में कई घंटों के पश्चात जल में निलंबित सूक्ष्म जीव टंकी की पेंदी में सक्रिय आपंक के रूप में बैठ जाते हैं। अब भी जो बचे हैं सूक्ष्म जीव तो नीचे बैठ जाएंगे। अब शीर्ष जल के भाग से जल को निकाल दिया जाएगा ऊपर से, और सक्रिय आपंक लगभग सत्तानवे परसेंट जल है और जल को बालू बिछाकर बनाए गए शुष्कन तलों अथवा मशीनों द्वारा हटा दिया जाता है। अब जो शुष्क आपंक का उपयोग जो हुआ, जो शुष्क आपंक है वो क्या है, उसका खाद बन गया वो, और उसका खाद के रूप में उपयोग कर लेंगे, जिसमें कार्बनिक पदार्थ और पोषक तत्व पुनः मृदा वाप-, में वापस चले जाते हैं। तो इस तरह से उपचारित जल में अल्प मात्रा में कार्बनिक पदार्थ और निलंबित तत्व होते हैं और इसमें समुद्र, नदी अथवा भूमि में विसर्जित कर दिया जाता है और प्राकृतिक प्रक्रम इसे और अधिक स्वच्छ कर देते हैं। कभी-कभी जल को वितरण तंत्रों में निर्मुक्त करने के लिए पहले उसे क्लोरीन अथवा ओजोन जैसे रसायनों से रोगाणुरहित कर लेना आवश्यक होता है। अब ये जल अगर कहीं हम छोड़ देंगे तो ये नुकसान नहीं करेगा, ठीक है ना। तो ये देखिए बूझो क्या कह रहे हैं, नदी में जल प्राकृतिक रूप से उन्हीं प्रक्रमों द्वारा स्वच्छ हो जाता है जो वाहित जल उपचार संयंत्र में अपनाए जाने वाले प्रक्रमों में जैसी ही होती है। तो ये नेचुरल है, ये नेचुरल प्रोसेस है जो नदियों में होता है, है ना। और यहाँ पर हम मैन मेड किए अभी, भाई नेचुरल प्रोसेस पे तो हमारा कंट्रोल ऐसे है नहीं, तो हमने मैन मेड कर लिया एक पूरा संयंत्र लगा के। आगे हम बढ़ें तो यहाँ देखें कि जागरूक नागरिक बने, ये दिया हुआ है। उसके पहले देखिए ये सुझाव दिया गया है कि हमें वाहित मल संयंत्रों के चारों ओर यूकेलिप्टस के वृक्ष लगाने चाहिए। ये वृक्ष समस्त अतिरिक्त अपशिष्ट जल को अवशोषित कर लेते हैं और वायुमंडल में शुद्ध जलवाष्प को निर्मुक्त करते हैं। समझ रहे हैं? तो ये अगर आपसे पूछा जाए कौन सा पेड़ लगाना चाहिए तो यूकेलिप्टस का पेड़ है ना। इनमें ये अवशोषण की क्षमता होती है, क्योंकि ये आपने पढ़ा होगा ये अभिशाप भी साबित हुए, कई बार वरदान की बजाय अभिशाप साबित हुए। तो इसमें होता क्या है, ये आसपास की जो जल है उसको सोख लेते हैं तो उसका खेती पे बुरा प्रभाव पड़ता है। जागरूक ना, जागरूक नागरिक बने तो यही है कि इसमें जो भी गंदा जल है उसको साफ करने के प्रति जागरूकता, ऐसे उसको नदियों नालों में न छोड़ा जाए और गंदा जल लोग पिए ना, ये सारी बातें इसमें की गई हैं। अच्छी गृह व्यवस्था बनाए रखने की प्रक्रिया, ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि अपशिष्ट पदार्थों और प्रदूषकों को उनके स्रोतों पर ही कम करने अथवा हटा देने की एक विधि, इस बात में भी सचेत रहना है कि आप नालियों में किस प्रकार के पदार्थ बहा रहे हैं। तो आप खाना पकाने के तेल और वसाओं को नाली में न फेंकें, ये सब नुकसानदायक है, क्योंकि इसको फिर शुद्ध करने की बात हो रही है तो जान समझ लीजिए कि ये सही नहीं है। और नाली में वसा मृदा के रंध्रों को बंद कर देती है और जिससे जल को फिल्टर करने की प्रभाविकता कम हो जाती है। तेल और वसाओं को कूड़ेदान में ही फेंकें। पेंट, विलायक, कीटनाशक, मोटर तेल और औषधियाँ आदि ये उन सूक्ष्म जीवों को मार देते हैं जो जल के शुद्धिकरण में सहायक होते हैं, तो इनको नहीं फेंकना चाहिए।
और प्रयुक्त चाय की पत्ती, बचे हुए ठोस खाद्य पदार्थ, मृदु खिलौने, रुई, सैनिटरी टॉवेल आदि को भी कूड़ेदान में ही फेंकना चाहिए। इसको ऐसे नालियों में नहीं बहा देना चाहिए, ये नालियों को अवरुद्ध कर देते हैं और ये ऐसे अपशिष्ट ऑक्सीजन का मुक्त प्रवाह नहीं होने देते हैं, जिससे निम्नीकरण का प्रक्रम बाधित होता है। स्वच्छता और रोग की हम बात करें तो स्वच्छता की कमी और संदूषित पेयजल अनेक रोगों के कारण बनते हैं। हम अभी पहले भी इसके बारे में बात कर चुके हैं। तो अगर हम व्यक्तिगत मल विसर्जन खुले में करेंगे, जैसे इस समय स्वच्छता अभियान चल रहा है, स्वच्छता अभियान में सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट जोर क्या दे रही है? दरवाज़ा बंद, एक कार्यक्रम देखिए, दरवाज़ा बंद, इसमें बिग भी आते हैं अमिताभ बच्चन, है ना। तो ये दरवाज़ा बंद का बार बार कहते हैं कि खुले में कोई शौच ना करें। तो ये सारी चीज़ें खुले में शौच, रेल पटरियों किनारे, कहीं भी खेत में कैसे, तो ये बहुत रोग फैलाती हैं, है ना। और विद्या बालन जी का आपने एक ऐड देखा होगा, मच्छियों को, मक्खियों को समझाते हुए, मक्खियों से वो कह रही हैं कि इन्हीं को समझा दें क्योंकि लोग तो मानेंगे नहीं, इस तरह से। तो अगर इनका हम बाहर ऐसे विसर्जन करेंगे, मलमूत्र त्याग करेंगे, तो ये हमारे जो भौम जल हैं, कुएँ हैं, ट्यूबवेल हैं, झरने हैं, इनके जो स्रोत जो भी हैं, इनको प्रदूषित करते हैं और फिर हम उसको पीते हैं, तो ये गड़बड़ हो जाता है, हमारा स्वास्थ्य गड़बड़ हो जाता है। अनुपचारित मानव मल जल जनित रोगों का सबसे सुगम पथ बन जाता है, ये यहाँ पर दिया हुआ है। तो हैजा, टाइफाइड, पोलियो, तो ये सब गंदे जल से होने वाली बीमारियाँ, हेपेटाइटिस, पेचिस, मेनिंजाइटिस, तो ये ध्यान रखिएगा। वाहित मल निपटान की वैकल्पिक व्यवस्था और स्वच्छता की स्थिति सुधारने के लिए कम लागत में यथास्थान माहित मल निपटान तंत्रों को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसमें कुछ उदाहरण हैं, सेप्टिक टैंक, रासायनिक शौचालय, कंपोस्टिंग पिट आदि। तो सेप्टिक टैंक उन स्थानों के लिए उपयुक्त है जहाँ पे मल वहन की व्यवस्था नहीं है, जैसे अस्पताल, अलग थलग बने भवन, है ना। तो इस तरह से चार पांच घरों के समूह। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, कहीं भी आप लिखने में भी उपयोग कर सकते हैं। कुछ संगठन मानव अपशिष्ट के स्वच्छतापूर्ण निपटान की तकनीकी सुविधाएं प्रदान करते हैं और इन शौचालयों में अपमार्जन की आवश्यकता नहीं होती है। शौचालय में मल बंद नालियों से होता हुआ बायोगैस संयंत्र में चला जाता है और उत्पन्न होने वाली बायोगैस का उपयोग ऊर्जा के स्रोत के रूप में किया जाता है। अब है सार्वजनिक स्थलों पर स्वच्छता। तो bus stand, railway station, airport, हम देखते हैं गंदगी लोग फैलाते रहते हैं, ठीक है। उसके पहले हम आगे बढ़ने से पहले ये देख लेते हैं कृमि प्रसंस्करण शौचालय। भारत में ऐसे शौचालयों की रूपरेखा का परीक्षण किया गया जिसमें मानव मल को केचुओं द्वारा उपचारित किया जाता है। तो ये कृमि वाले में केचुओ याद रखिएगा। ये तकनीक मानव मल के सुरक्षित प्रसंस्करण के लिए आदर्श सिद्ध हो सकती है क्योंकि इसके उपयोग में जल की बहुत कम मात्रा की आवश्यकता होती है। शौचालय का संचालन बहुत ही सरल और स्वच्छ है। मानव मल पूर्णतया कृमि केकों में परिवर्तित हो जाता है, जो मृदा के लिए अति पोषक समृद्ध होता है। तो जो ये बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन और यहाँ पर हम ये सब गंदगी फैलाते हैं, कोई भी भीड़ भाड़ स्थल, पार्क में भी हम चिप्स खा के पैकेट ऐसे ही फेंक देना पसंद करते हैं, डस्टबिन तक कौन जाए, तो ये हमारी गलती है। इसमें बार बार सर, सरकार को दोष देना, प्रबंधन को दोष देना गलत बात है ना। इसको हमको सही रखना चाहिए। और सरकार ने स्वच्छता के लिए कुछ निश्चित मानक निर्धारित किए हैं। अब इससे बड़ा कुछ नहीं हो सकता है कि स्वच्छता मिशन, स्वच्छता अभियान चल रहा है, तब भी अगर हम ना सचेत हों तो दिक्कत है। अपने आसपास की सफाई तो हमको रखनी ही चाहिए, ठीक है ना। कूड़ेदान का प्रयोग करिए, उसमें भी गीला कूड़ा और सूखा कूड़ा, ग्रीन और जो ब्लू जो भी डस्टबिन है उस तरह का उपयोग करना चाहिए हमको। अपने पर्यावरण को स्वच्छ रखना और स्वस्थ रखना हम सबके लिए ज़रूरी है, हम भूमिका निभा सकते हैं। जल स्रोतों को स्वस्थ अवस्था में बनाए रखने के लिए आपको उत्तरदायित्व को समझना होगा और हमें अपने जीने के तौर तरीकों में अच्छी स्वच्छता की आदतों को अपनाना होगा। और परिवर्तन के दूत के रूप में व्यक्तिक पहल से ही बहुत कुछ अंतर आ जाएगा। अगर सब लोग सोच ले कि साफ रखना है तो देखिए कितना बढ़िया हो जाए। ये सभी व्यक्ति एक साथ मिलकर कार्य करें तो बहुत अच्छा हो सकता है। सामूहिक कार्य में अत्यधिक शक्ति होती है। महात्मा गांधी ने कहा था कि मानवीय और पथ प्रदर्शक कार्य प्रारंभ करने के लिए किसी को भी किसी दूसरे का मुंह नहीं देखना चाहिए, तो स्टार्ट कर देना चाहिए, नहीं तो पहले आप पहले आप गड़बड़ हो जाएगा। आइए देख लेते हैं ये सारांश इसका। प्रयुक्त जल अपशिष्ट जल कहलाता है, पुनः उपयोग इसका किया जा सकता है और साफ करके घरों, उद्योगों, कृषि कार्य, खेतों और अन्य मानव क्रियाकलापों के उपयोग के लिए जल अपशिष्ट जल को जनित करता है और वाहित मल कहलाता है ये। और वाहित मल द्रव रूपी अपशिष्ट पदार्थ होता है जो जल और मृदा का प्रदूषण करता है और अपशिष्ट जल को वाहित मल उपचार संयंत्र में उपचारित किया जाता है। फिर उपचार संयंत्र अपशिष्ट जल को किसी निश्चित स्तर तक प्रदूषकों से मुक्त कर देते हैं ताकि प्राकृतिक प्रक्रमों के द्वारा उनमें जो शेष रह गए प्रदूषक हैं उनका निपटान किया जा सके। जहाँ भूमिगत मल व्यवस्था तंत्र और कचरा निपटान तंत्र उपलब्ध होते हैं वहाँ कम लागत के यथास्थान स्वच्छता तंत्र को अपनाया जा सकता है। अपशिष्ट जल उपचार के सह उत्पाद आपंक और बायोगैस हैं, इनका उपयोग हम अलग-अलग कर सकते हैं। और खुली मुक्त नाली स्वच्छ व्यवस्था मक्खी, मच्छर और अन्य जैसे जीवों के लिए प्रजनन स्थल प्रदान करती है जो रोग उत्पन्न करती है, इसलिए नालियाँ बंद होनी चाहिए, नालियाँ हो उनके ऊपर से ढक्कन लगा हो। हमें खुले में मल त्याग नहीं करना चाहिए, कम लागत विधियों को अपनाकर मल का सुरक्षित निपटान संभव है। इस तरह से आज ये कक्षा 7 की NCERT हमने समाप्त कर ली है। अब अगली NCERT हम जल्दी ही स्टार्ट करेंगे। आप लोग इसको अच्छे से पढ़िए और पूरा कक्षा 7 का एक जगह कुछ पन्नों में नोट्स आपके पास कुछ पेज में होना चाहिए। अच्छा लगेगा तो इसको शेयर कीजिएगा, पूरे प्लेलिस्ट को आप शेयर कर सकते हैं।
प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे पूरा एक साथ में आपको मिल जाएगा। जब भी आपको रिवाइज़ करना हो प्लेलिस्ट में जाइए, कक्षा 7 साइंस खोलिए, ओपन करके उसका एक एक चैप्टर आप कभी भी देख सकते हैं। पूरी प्लेलिस्ट आप शेयर करिए, लोगों तक पहुँचे, फ्री है, लोग पढ़ें, इसका लाभ उठाएं, क्योंकि जो दूर दराज एरियाज़ में रहते हैं उनको तैयारी शुरू करने में बड़ी दिक्कत होती है। और तैयारी शुरू करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप सबसे पहले बेसिक ज्ञानार्जन करें और बेसिक नॉलेज हो जाएगा, उसके बाद में आपको आसानी होगी। Thank you, thank you very much. आपका दिन शुभ हो, अच्छे से पढ़ें, जल्दी सफल हों।